जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Tagda Fauji पे। दोस्तों आज इस वीडियो पे मैं बात करूंगा SSC GD CONSTABLE 2024 का जो आप लोगों का कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम हो गए हैं उसका कट ऑफ मार्क कितना होगा आपका स्टेट वाइज, आपका कैटेगरी वाइज, आप general category, S C, S T, W S कोई से भी कैटेगरी हो तो आपका कट ऑफ कितना जाएगा उस विषय पे बात करूंगा। तो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं इस वीडियो पे सिर्फ और सिर्फ उत्तर भारत के कुछ राज्य और क्षेत्र के बारे में बात करूंगा, जैसे कि आपका जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख रीजन के बारे में बात करूंगा, आपका हिमाचल प्रदेश और आपका उत्तराखंड राज्य आपका हो गया, हरियाणा और आपका पंजाब और दिल्ली क्षेत्र के बारे में बात करूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, और आप यदि उस क्षेत्र से हो तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, और वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिएगा दोस्तों। अच्छा, बात करते हैं कैटेगरी वाइज। देखिए इस क्षेत्र में जो है ज़्यादातर एसटी कैटेगरी, जनरल कैटेगरी और एससी एसटी तो है ही, डब्ल्यू एस भी है, तो सभी बारे में बात करूंगा। तो एक एक क्षेत्र के बारे में बात करता हूं। देखिए आपका यदि मैं बात करता हूँ सिर्फ उत्तर से, एकदम ऊपर से बात करता हूँ तो जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख रीजन के बारे में बात करता हूँ। इस क्षेत्र से जो है ज़्यादातर एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट ज़्यादा है। आप यदि लद्दाख या फिर जम्मू एंड कश्मीर से होते हो तो उस क्षेत्र से होते हो तो आप यदि एसटी कैटेगरी के हो तो आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, SSC GD CONSTABLE के एग्ज़ाम में बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम में आपको बहुत ही मतलब कम मार्क में भी आपको फिजिकल के लिए बुलाएगा। अभी इस क्षेत्र में जो है बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट भी होता है, तो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के लिए मैं अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा पूरा एकदम border district L W E north east के बारे में पूरा अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा। आप लोग प्लीज़ कमेंट कीजिएगा कि आप लोगों को वीडियो चाहिए कि नहीं बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया के बारे में कितना कट ऑफ जाएगा। तो बात करते हैं लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर के रीजन के बारे में। देखिए इस क्षेत्र से एसटी कैटेगरी के जितने भी कैंडिडेट हैं, जितने भी मेरे भाई बहन हैं जो SSC GD के एग्ज़ाम दे रखे हो, आप लोगों का देखिए टोटल क्वेश्चन होता है कितना, 80 क्वेश्चन, और टोटल मार्क हो गया 160। हर एक क्वेश्चन का दो दो मार्क मिलता है। तो आपका यदि मिनिमम मार्क आपका 70 से 80 परसेंट किसका, सिर्फ एसटी कैटेगरी का मैं बात कर रहा हूँ, यदि 70 या 80 मार्क मिल जाएगा आपको तो आपको फिजिकल के लिए बुला सकता है एसटी कैटेगरी। नोट कीजिएगा दोस्तों। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं एससी कैटेगरी, ये भी लगभग सेम ही है, लगभग 80-90 मिल ही जाएगा। और यदि 80-90 मिल जाएगा आपको तो आपको आराम से फिजिकल के लिए बुलाएगा बुलाएगा। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी और जनरल के बारे में। ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और जनरल में बात करता हूँ तो इसमें जो है आपको 110, 120 या फिर 130 भी होना चाहिए। जनरल कैटेगरी का तो 130 होना ही चाहिए लगभग। इसमें जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट कम ही होते हैं, लेकिन आपको उतना नंबर तो चाहिए चाहिए, क्योंकि वैकेंसी बहुत ही कम है, छब्बीस हज़ार ही है बस पूरे देश से। अच्छा देखिए, जनरल कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस आपको 100 के ऊपर, यानी कि 100, 110, 120 के ऊपर मार्क होने से आपको आराम से जो है फिजिकल के लिए बुलाएगा। बात करते हैं हमारे हिमाचल प्रदेश राज्य से। हिमाचल प्रदेश यदि राज्य से हो आप, मेरे कोई भी दोस्त हो और SSC GD constable का एग्ज़ाम दे रखे हो, तो आपका जो जनरल कैटेगरी हो तो आपको 120 के ऊपर होना चाहिए चाहिए। और ईडब्ल्यूएस सेम ही, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी 110 20 होना चाहिए चाहिए, तभी आपको फिजिकल के लिए बुलाएगा। और यदि आप एसटी कैटेगरी से हो तो आप जो है 60 मार्क 70 मार्क होने से भी आपको फिजिकल के लिए बुला सकता है। आप ये नोट करके रखिएगा, हिमाचल प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ। इसके बाद बात करता हूँ मैं एक राज्य जो कि हमारा उत्तराखंड। उत्तराखंड से भी ज़्यादातर एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट ज़्यादा हैं। तो एसटी कैटेगरी के जो बंदे हैं, आपका 80-90 मार्क होना चाहिए। उत्तराखंड का मैं बात कर रहा हूँ, 80-90 मार्क होने से आपको आराम से फिजिकल के लिए बुलाएगा। और आप मिलान करके देखिएगा, आपका यदि मार्क होता है 80-90 होता है एसटी कैटेगरी के जो उत्तराखंड के मेरे दोस्त है, तो आपको फिजिकल के लिए बुला सकता है दोस्तों। और ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और जनरल कैटेगरी 120 के ऊपर होना ही चाहिए, तभी आपको फिजिकल के लिए बुला सकता है। आप कमेंट कीजिएगा कि आपका मार्क कितना है, और आप यदि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, क्या बोलते हैं, जैन के और लद्दाख रीजन से हो, तो ये जो मैं बताया, आप पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। ये जो मैं मार्क बताया 80, 90, 100, 120, तो आपको जो है फिजिकल के लिए बुला सकते हैं दोस्तों। अभी बात करते हैं पंजाब, पंजाब राज्य की। हमारे पंजाब में जो है ज़्यादातर ओबीसी और जनरल कैटेगरी ज़्यादा होते हैं। हालांकि जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट है उनका कट ऑफ बहुत ही कम जाता है, लेकिन मैं बात करता हूँ, ओवरऑल बात करता हूँ, आपका यदि जनरल कैटेगरी से हो और आप यदि पंजाब राज्य से हो तो आपको जो है 130, 140 होना ही चाहिए 160 में से। कभी-कभी तो 120 भी होना चाहिए, तो 120 को भी बुला लेता है फिजिकल के लिए, जनरल कैटेगरी मैं बात कर रहा हूँ। और ईडब्ल्यूएस और ओबीसी लगभग सेम होता है, 110, 100 में से होने से भी आपको फिजिकल के लिए बुला सकता है। और पंजाब के ही यदि आप एसटी कैटेगरी, एससी कैटेगरी के हो तो 80 और 90 होने से आपका फ़िज़िकल के लिए बुला सकते हैं और पास हो जाओगे आप। आप यदि बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से हो, तब तो और कम मार्क्स में भी आपको बुला सकते हैं, ठीक है दोस्तों? इसके बाद बात करते हैं हमारे दिल्ली राज्य के। जो दिल्ली क्षेत्र है, दिल्ली जो है इस क्षेत्र के ज़्यादातर कैंडिडेट जो है जनरल कैटेगरी के होते हैं और मार्क जो है इसका बहुत ही हाई जाता है। कट ऑफ़ मार्क बहुत ही हाई जाता है। आप यदि दिल्ली से हो तो आपको भाई मिनिमम 120-30 से ऊपर ही रखना है, तभी आपको फ़िज़िकल के लिए बुलाएगा। ठीक है दोस्तों? और इसमें आप यदि एस टी और एस सी कैटेगरी से हो तो 100 के ऊपर रखना ही रखना है। अलग अलग राज्य जो है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इसमें जो है आप सत्तर अस्सी से हो जाता है, लेकिन दिल्ली में आपको सौ के ऊपर रखना है भाई। आप यदि एस टी कैटेगरी के हो तो सौ के ऊपर रखना ही है, तभी आपको बुला सकता है। ठीक है, ये मैं फाइनल नहीं बोल रहा हूँ, आपका कम भी मिल सकता है और ज़्यादा भी मिल सकता है तो बुला सकता है आपको। तो आप यदि दिल्ली क्षेत्र से हो तो आपको एसटी कैटेगरी के होते हो तो आपको सौ के, सौ में से ऊपर नंबर होने से आपको ही बुलाएगा। ठीक है दोस्तों, आप यदि सौ के नीचे होते हो तो मुश्किल है भाई। देखो आप मिलान कर लीजिएगा। तो मैं आज जो इस क्षेत्र है, ये जो हमारे जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, अभी बात करते हैं हरियाणा का। हरियाणा में भी बहुत ही हाई जाता है कट ऑफ़। ठीक है दोस्तों, आपका यदि एसटी कैटेगरी के हो तो आपको 100 नंबर के ऊपर रखना पड़ेगा। आप यदि एसटी कैटेगरी के हो तो भी 100 नंबर के ऊपर ही रखना पड़ेगा। आप यदि E W S O B C से हो तो आपको 130, 140 के ऊपर रखना पड़ेगा। सकते हैं। और आप यदि हरियाणा राज्य से हो और आप यदि जनरल कैटेगरी से हो, ई डब्ल्यू से हो और ओबीसी से हो तो आपको स्कोर करना पड़ेगा 120, 130 के ऊपर स्कोर करना पड़ेगा, तभी आपको फिजिकल के लिए बुला सकता है दोस्तों। तो इस वीडियो पे हम लोग क्या जाने कि हमारे जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख रीजन, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब हो गया, हमारा हरियाणा हो गया और दिल्ली क्षेत्र के जो कैंडिडेट्स है, जैसे कि general category, E W S, O B C, S C, S T, तो अलग-अलग जो है कट ऑफ होता है। तो आप, आप अपना स्कोर देख लीजिएगा और इस वीडियो के साथ मिलान कर लीजिएगा, तो आपको जो है फिजिकल के लिए बुलाएगा। तो अगले वीडियो पे मैं दूसरे क्षेत्र के बारे में बात करूंगा, जैसे कि हमारे दक्षिण भारत की बात करूंगा, ठीक है, और एल डब्ल्यू ई और नॉर्थ ईस्ट के बारे में बात करूंगा और यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल इस क्षेत्र के बारे में बात करूंगा। आप लोग प्लीज़ कमेंट कीजिएगा कि आप किस राज्य से हो और आपका स्कोर कितना आ रहा है, तो मैं वीडियो बना दूंगा और पूरे क्षेत्र की मैं बना दूंगा। और एक्स्ट्रा भी एक वीडियो बनाऊंगा एल डब्ल्यू ई एरिया और बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट जो एरिया है, जैसे कि हमारे, हमारे वेस्ट बंगाल के है और त्रिपुरा, मेघालय के है, इधर मिजोरम, ठीक है, मणिपुर, इधर अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और जम्मू एंड कश्मीर, जो बहुत सारे जो स्टेट है और उनका डिस्ट्रिक्ट है, वो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के कहलाता है और इस बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के लिए भी अलग से मैं वीडियो पूरा बना के दूँगा। आप लोग बस कमेंट कीजिएगा कि आपका स्कोर कितना है और आप किस राज्य से हो, किस क्षेत्र से हो और कौन सा कैटेगरी से हो तो मैं पूरा वीडियो बना दूँगा। प्लीज़ इस चैनल के साथ बने रहिएगा और Tagda Fauji चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो बनाऊंगा और आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप आराम से जो वीडियो देख के आप एनालाइज कर सकते हो और आगे की तैयारी कर सकते तो दोस्तों, पढ़ाई करो और मेहनत करो। पढ़ाई और मेहनत जो है आपकी ज़िंदगी में रंग लाएगा। तो दोस्तों, वीडियो पे बस इतना ही। वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों और Tagda Fauji चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद सबको।